प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल स्टडी विद Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यह अनुमान लगाया जा रहा था कि जैसे ही पंचायत चुनाव समाप्त होगा उसके अंतिम चरण के बाद पूरे प्रदेश में संपूर्ण लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। यह आपका अनुमान पूर्णतः सत्य निकला है और प्रदेश में शुक्रवार रात्रि आठ बजे से आपके लिए संपूर्ण लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। कितने दिन के लिए लगेगा, क्या सेवाएं मिलेंगी, क्या सेवाएं खुली रहेंगी, क्या बंद रहेंगी, इन सभी जानकारियों के लिए हम आप बने रहें इस वीडियो में ताकि हमको सारी जानकारियां मिल जाएं। बात करते हैं आगे, यहाँ पे कितने मरीज हमारे एडमिट हुए थे और कितने मरीज स्वस्थ होकर के आ रहे हैं, ये बड़ा डाटा हम आपको बताने चल रहे हैं। यहाँ पे सारी न्यूज़ आपको ऑथेंटिक बताई जाएगी, यहाँ पे कुछ भी फेक आपको नहीं दिया जाएगा। जो आपको जानकारी पूरी तरह से आप समझ सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं, ताकि सभी लोग इस चीज़ से सतर्क हो जाएं और कौन सी सेवाएं बंद रहेंगी उस चीज़ों से संबंधित अपने घर के आवश्यक सामग्री को घर में इकट्ठा कर सकते हैं। तो एक एक करके समस्त चीज़ों पर चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, यूपी में तेजी से फैल रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए यूपी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। प्रदेश में अब तीन दिन लॉकडाउन रहेगा। शुक्रवार, जी हाँ, आप देखिए यहाँ पे दिया गया प्रदेश में तीन दिन का लॉकडाउन रहेगा। शुक्रवार को आठ बजे से मंगलवार सुबह सात बजे तक लॉकडाउन, यानी साप्ताहिक लॉकडाउन आपका रहेगा। शुक्रवार रात्रि आठ बजे से और मंगलवार सुबह सात बजे तक आपका लॉकडाउन रहेगा। अभी शनिवार और रविवार को साप्ताहिक बंदी थी, इसमें अब सोमवार को भी जोड़ दिया गया। लखनऊ में टीम इलेवन के साथ वर्चुअल मीटिंग में सीएम योगी ने कहा कि प्रदेश में कोविड संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, ऐसे में हमें और सतर्कता बरतनी होगी। सभी जिलों में रात्रिकालीन कोरोना कर्फ्यू और साप्ताहिक बंदी प्रभावी है। संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए कोरोना कर्फ्यू बहुत उपयोगी है। ऐसे में अब शुक्रवार रात्रि आठ बजे से मंगलवार प्रातः सात बजे तक साप्ताहिक बंदी रहेगी। इस अवधि में केवल आवश्यक और अनिवार्य सेवाएं ही यथावत जारी रहेंगी। औद्योगिक गतिविधियां और वैक्सीनेशन कार्य साप्ताहिक बंदी में भी जारी रहेंगी। देखिए यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिए, औद्योगिक गतिविधियां और वैक्सीनेशन कार्य साप्ताहिक बंदी में जारी रहेंगी। यानी अगर आपको वैक्सीन लगवाना है तो आप इस बीच में वैक्सीन लगवा सकते हैं और जो लोग औद्योगिक चीज़ों से जुड़े हुए हैं, इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, उनके कार्य चलते रहेंगे। ठीक है, सीएम योगी ने कहा कि इस व्यवस्था को तत्काल प्रभाव से लागू किया जाए। उन्होंने कहा कि रेमडेसिविर इंजेक्शन की प्रदेश में उपलब्धता सुनिश्चित कराई जा रही है। सभी जिले सभी जिलों हर दिन रेमडेसिविर उप-, उपलब्ध कराई जा रही है। सरकारी अस्पतालों में यह दवा फ्री में उपलब्ध कराई जा रही है। प्राइवेट अस्पतालों को जरूरत पर इसकी आपूर्ति कराई जा रही है। जिला प्रशासन इस दवा की मांग, आपूर्ति और खपत का पूरा विवरण जरूर रखे। डीआरडीओ के सहयोग से लखनऊ और वाराणसी में सभी सुविधाओं से युक्त कोविड अस्पताल तैयार कराया गया है। जल्द ही यह क्रिया जल्द ही यह क्रियाशील हो जाएगा। स्वास्थ्य विभाग संबंधी अधिकारियों से संपर्क कर इस कोविड अस्पताल के संचालन के लिए सभी आवश्यक प्रबंधन सुनिश्चित कराए गए हैं। सीएम योगी ने कहा कि ऑक्सीजन की आपूर्ति हर दिन बेहतर होती जा रही। उत्तर प्रदेश में उपलब्ध सभी संसाधनों को आपूर्ति चेन से जोड़ने के साथ साथ ऑक्सीजन एक्सप्रेस, वायु मार्ग विशेष जैसे विशेष साधनों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। रुड़की, देहरादून, जमशेदपुर, बोकारो आदि क्षेत्रों से ऑक्सीजन की सतत आपूर्ति हो रही है। कल की तरह आज भी 650 मीट्रिक टन से अधिक की आपूर्ति हुई। आज का मतलब आज बृहस्पतिवार को सभी जिलों में के सभी छोटे बड़े अस्पतालों की जरूरत पर नजर रखी जाए, उन्हें आपूर्ति सुनिश्चित कराई जाए। मुख्यमंत्री ने कहा कि होम आइसोलेशन में इलाजरत लोगों की जरूरतों का पूरा ध्यान रखा जाए। सीएम हेल्पलाइन से उन लोगों से हर दिन संवाद बनाया जाए। तय प्रोटोकॉल के अनुरूप उन्हें दवाएं का मेडिकल किट उपलब्ध कराया जाए। ऐसे मरीजों के लिए टेली कंसल्टेंस व्यवस्था को और बेहतर किया जाए। लगातार बढ़ रहे कोरोना के सरकारी आंकड़ों के अनुसार बुधवार देर रात तक उनतीस हजार बुधवार देर रात तक उनतीस हजार आठ सौ चौबीस नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इसमें पहले एक दिन में तीस हजार से कम मामले 20 अप्रैल को आए थे। बीते 24 घंटे में प्रदेश में दो सौ कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत हुई है। कोरोना की दूसरी लहर में एक दिन में कोरोना संक्रमण से मरने वालों की यह संख्या अब तक की सर्वाधिक संख्या है। प्रदेश में अब कोरोना संक्रमित सक्रिय मरीजों की संख्या तीन लाख से पार हो चुकी है। राहत की बात यह है कि संक्रमितों की संख्या में यह कमी जांच बढ़ने के साथ साथ आ रही है। बीते दिन कुल एक लाख छियासी हजार पाँच सौ अट्ठासी सैंपल की जांच की गई, जबकि इससे पहले और भी जांच होती थी। तो जो काम की जानकारी थी वो ये है कि प्रदेश में अब तीन दिन का आपका क्या रहेगा, लॉकडाउन रहेगा और संपूर्ण लॉकडाउन रहेगा तीन दिन का। शुक्रवार रात आठ बजे से मंगलवार सुबह सात बजे तक का लॉकडाउन रहेगा, जो आपको जानना अति आवश्यक है। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।